हलो फ्रेंड्स हाव आर यू फ्रेंड्स आज हम एक बहुत ही खास टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि कैसे हम हमारे खूबसूरत पलों को जो हमने फोटो में कैप्चर किये उसे सहेज कर रख सकते हैं आज की इस डिस्टल दुनिया में शायद ही कोई ऐसा हो जो अपने खूबसूरत पलों को कैमरा में क्लिक्स ना करता हो लेकिन एक टूथ है कि फॉन में कम मेमरी होने की वज़े से हम उन पलों को उन फोटो को डिलीट कर देते हैं कई बार ऐसा होता है कि आज हमें लगता है कि ये फोटो काम की नहीं है चलो इसे डिलीट कर देते हैं लेकिन आगे चल कर हमें एहसास होता है कि काश वो फोटो मेरे पास होती है और एक दूसरा fact भी है, आज कलकी इस भागदोर की जिंदगी में हमारे पास इतना समय नहीं होता कि हम हमारी सारी photos को अगर हम 100-200 photos एक ही दिन में click कर डालते हैं किसी खास event पर तो हमारे पास इतना समय नहीं कि हम उनको एक एक करके check करें और select करें कि उनमें से खास photos कौन सी है और उन्हें हम save रखें और एक समय के बाद हम उस पूरे set को ही delete कर देते हैं और हमारी memory को free कर लेते हैं अगली photos के लिए क्या आपको नहीं लगता कि इन खूबसूरत पलों को काईदे से सहेज कर रखना चाहिए क्या हिने हमारे life से मिड़ा देना चाहिए आज हम इसी topic पे बात करने वाले हैं आज हम ऐसे ही एक tool के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आपका personal assistant साबित होगा वो इस बात का पूरा ख्याल रखेगा कि आपका खुबसूरत पल जो आपने camera में capture किया वो कहीं दूर ना जाए वो delete ना हो वो आपके पास हमेशा रहे और एक और बड़ी बात इसके लिए आपको extra समय की जुरूरत नहीं है मतलब ये कोई ऐसी complex time consuming app नहीं है जिससे आपका सारा समय खराब हो जाए और आपको लगे कि ये बहुत बड़ा सा task है बहुत ही छोटी सी app है, बहुत ही simple है और सब कुछ automatic है चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं ये क्या है Friends, इस app का नाम है Google Photos आपको पहले ही बता दूँ, ये वीडियो लंबा होने वाला है क्योंकि हम इस वीडियो में Google Photos के एक एक फीचर पर बात करेंगे मैं आपको बताऊँगा कि Google Photos क्यों है best तो चलिए समय की नजागत को समझते हैं और start करते हैं पहला फीचर और सबसे बड़ा फीचर दोस्तो गूगल Photos आपकी Photos को ओनलाइन क्लाउड पर सेव करता है यानि कि आपकी फॉन मैमरी इससे नहीं भरती आपकी फॉन मैमरी का इस्तमाल आप दूसरे का मोगिली कर सकते हैं आपके फॉन पर कौन से folders auto upload करने हैं आप ये दै करते हैं आप चाहें तो manual uploading भी कर सकते हैं जब आपको लगे कि आपको space free करना चाहिए आप free up space बटन पर click करें जो photo automatic upload हो चुकी है या आप manual upload कर चुके हैं वो photo आपके phone system से delete हो जाएगी और इस तरह से आपका space बन जाएगा मतलब ये कि आप अपने जिंदगी भर की photo आप यहां रख सकते हैं आपको एक single photo भी delete करने की आशकता नहीं है वो अलग बात है कि आप select करके जो photo important ना हो या गलती से खिंची गई हो या दिखने में अच्छी ना हो आप उन्हें delete कर सकते हैं चलिए बात करते हैं अगले feature की जो personally मुझे बहुत अच्छा लगता है Google Photos आपके मित्र आपके family members की photos को अलग अलग कर देता है Google Photos बहुत ही smart tool है वो समझता है कि आपका भाई कौन है आपकी बेटी कौन है और आपके friends कौन कौन है इसके लिए आपको इसके interface में face का option मिलता है जहां आपको इसे एक बार बताना होता है कि इस face का नाम यानि कि इस person का नाम ये है और उससे आपका क्या relation है और इसके लिए by default ये आपके contacts में से उसका नाम उठा लेता है जैसे कि मामा, चाचा, नानी जैसे कि आपने नाम दिया हो हाँ आपकी बदत से आप इस function को और भी smart बना सकते हैं तो मेरा यही सुझाव रहेगा कि आप इसकी automatic recognition पर नजर डालें और उसे correct कर लें बात करते हैं अगले feature की जो इसी feature से जुड़ा है स्पोज किजिए आप कहीं घूमने गए हैं, आप तीन friends घूमने गए और विजिट खतम होने पर आप से किसी friend ने अपनी photos मागी तो आप just simply उसका नाम लिखेंगे, उसकी सारी photos अलग हो जाएंगी और आप उसे send कर सकते हैं घबराईये नहीं दोस्तों, ऐसा करने के लिए आपको बहुत महनत नहीं करने पड़ेगी वीडियो को अंतक देखते रहें, इसका searching feature पे बात करेंगे जो कि बहुत ही smart है यही नहीं, यह आपके पाल तुपशू आपके pets की photos को भी अलग-लग folder में डाल देता है बढ़ते हैं अगले feature की तरफ, तो यह थी बात face recognition की, अब बात करते हैं scene recognition की Google photos पहचानता है कि आपकी car कौन सी है, पहाड कहां है, होटल कौन सा है तो face recognition के साथ-साथ Google photos आपके अलग-अलग place की भी virtual folder करता है for example, जयपूर हवा महल, तो हवा महल जयपूर की सारी photos आप इतना लिख कर इस सर से अलग कर सकते हैं आपके हाथ में cake और सर पर birdie cape देखकर इसे पता चल जाता है कि यह birdie event है या कोई party है तो आप अपनी photos को event के अधार पर भी search कर सकते हैं, उन्हें अलग-अलग कर सकते हैं for example, आप लिखें यशिका birdie, तो ये आपको यशिका की birdie की सारी तस्वीरें दिखा देगा चलिए friends, अब बात करते हैं इसके search feature की आप इसे कह सकते हैं मेरी लाल shirt में photo दिखाओ एक लंबे example की बात करते हैं, आप लिखें, मी एंड यशिका एड चितोडगर्ड in train in red shirt तो ये अलादीन के चिरागी जिन की तरह आपके हुकम की तामील करेगा लेकिन फर्क सिर्फ इतना होगा कि आपको चिराग घिसने की जुरूरत नहीं होगी आपको ये search phrase में लिखना पड़ेगा अब बात करते हैं sharing feature की, sharing feature बड़ा ही कमाल का है अगर आपका कोई friend कह दे, भाई सारी photo भेज़ दो तो सारी photo का मतलब 120 photos आप सोच सकते हैं कि 120 photos वार्टसेप पे भेज़ने में कितना time और time छोड़िये कितना data consume होगा लेकिन यहां ऐसा नहीं है आप इसके लिए एक अलग से album बना सकते हैं और उस album का link आप अपने सभी 5-7 friends को send कर सकते हैं Friends, video लंबा होता जा रहा है और मैं आपको एक-एक बात समझाना भी चाता हूँ तो अच्छा रहेगा कि हम इसका एक अगला बाट बना दे उसमें मैं आपको बताऊँगा कि आप इसके auto sharing features को कैसे इस्तवाल कर सकते हैं और एक और खास बात आपको photo edit के लिए Photoshop या किसी दूसरे photo editor की जरूरत नहीं आप इसी में ही photo edit कर सकते हैं तो मैं थोड़ा सा intro दूँगा इसके photo editor के बारे में भी आप चाहें तो उससे पहले पूरा article हमारे blog पर पढ़ सकते हैं जिसका link आपको description में मिल जाएगा तो मिलेंगे अगले वीडियो में